हेलो दोस्तों स्वागत आपका एक बार अपना फिर से अलफा पार्ट शाला में दोस्तों मैं विक्रम आपके लाया हूँ आज एक बैंक का टॉपिक और किसी भी बरकार का पेपर हूँ उस पेपर में बैंक से रेलेटिड काफी बात कोशन पूछ जाते हैं दोस्तों मैं पूरी उमीद करता हूँ कि आप हमारी पिछली वीडियो से बहुत कुछ सीख रही होंगे चलिए दोस्तों मैं शुरुआत करता हूँ अपने बैंक के टॉपिक की सबसे पहला कोशन भारत का पहला बैंक कौन सा था तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो ये बैंक नाम का वर्ड है ये कहां से लिया गया आपका ये जो बैंक नाम का शब्द है ये इटली के इटली के बैंको वर्ड से लिया गया है अगर मैं आपको बताओं ये बैंको वर्ड है क्या आपका तो आप इसके बारे में तोड़ा सुन लीजिए उस समय बैंच पर बैठ कर यानि की बैंच पर बैठ कर जितने भी हम लेंदेन करते थे ट्रांजक्शन करते थे उस वर्ड से आपका बना है बैंक को और फिर बना है आपका बैंक और हमारे भारत में सबसे पहला जो बैंक था वो सतरा सो सतर को खुला था जिसका नाम था बैंक ओफ हिंदुस्तान हिंदुस्तान और ये वाला जो बैंक था आपका वो कलगत्ता में खोला गया था दोस्तों मैं आपको इक बात बताना जरूर पसंद करूँगा कि इस बैंक में कोई भी पैसा इंडियन नहीं था यानि कि ये वाला जो बैंक था आपका वो इस्ट इंडिया कमपनी और एलेक्स जैंडर दुआरा खोला गया था और कुछ समय के बाद ये वाला जो बैंक था वो बंद हो गया था तो इस बात को हम यहाँ पर तोड़ा सा आईम पर नोड़ा देते हैं बंद हो गया बंद हुआ चलिए आगे हम कोशनी के और बढ़ते हैं कुछ इंपोर्टन डेट्स हैं जैसे की बैंक ओफ बंगाल कब खुला था 1806 को बैंक ओफ बंबे कब खुला था 1840 को और बैंक ओफ मदराज कब खुला था 1843 को दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये जो तीनों बैंक थे इन तीनों बैंकों में पैसा तो प्राइविट का था लेकिन थोड़ा बहुत पैसा इसके अंदर हमारी सरकार ने भी डाला हुआ था इसलिए हमारी सरकार भी इसके अंदर थोड़ा बहुत इंट्रोड्यूस हो गई थी और समय समय जैसे जैसे बीटा गया तो इन तीनों बैंकों को मिला कर मिला कर हमने Imperial Bank of India की स्थापना करी और ये स्थापना 1921 को की गई मैं आपको बता दूँ ये वाला कोशन बहुत जादा इंपोर्टेंट है कि Imperial Bank of India की स्थापना कब हुई एक तो आप इसकी डेट को जरूर याद रखिएगा और दूसरी बात इस बैंक को कितने बैंकों को मिला कर बनाया गया था तो उसमें तीन आंसर होगा आपका बंगाल, बंबे और मदरास का बैंक दूस्तों एक बहुत आईंपे फैक्ट है जब ये Imperial Bank of India बना तो हम यानि कि सरकार सोच रही थी क्यों ना इसको हमारे भारत का रिजर बैंक बना दिया जाए लेकिन इस Imperial Bank of India का जो वरकिंग प्रोसेस था वो इतना स्ट्रोंग नहीं था कि हम उसको अपने भारत का केंद्रिय बैंक यानि कि सेंट्रल बैंक बना सकें इसी लिए थोड़े समय के बाद इस बैंक का नाम चेंज किया गया और इस बैंक का नया नाम रखा गया नया नाम रखा गया S.B.I. S.B.I. का मतलब State Bank of State Bank of India और ये वाला नाम कब रखा गया था आपका एक जुलाई 1955 को तो ये वाला कोशन भी बहुत बार पूछा गया है कि Imperial Bank of India का नया नाम कौन सा है आप आंसर लिखेंगे S.B.I. और ये नाम कब रखा गया था 1955 अब हम बात करते हैं 1959 की अगर मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा 1959 को यहाँ पर लेके जाओं तो 1959 को ऐसे साथ बैंक 7 बैंक जो की S.B.I. के सायक बैंक थे उनको बनाया गया और यह साथ बैंक कौन कौन से थे मैं आपके सामने थोड़ा से इसको लोकेट कर देता हूँ जैसे कि इसमें से सबसे पहला बैंक था स्टेट बैंक ओफ सोरास्ट इसी परकार से स्टेट बैंक ओफ इंदौर इंदौर उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर क्या कहते हैं अपने और बैंकों की स्टेट बैंक ओफ बीकानेर वै जैपुर स्टेट बैंक ओफ पटियाला स्टेट बैंक ओफ हैदराबाद स्टेट बैंक ओफ मैसूर और स्टेट बैंक ओफ त्रावनकोर ये थे इसके साथ बैंक एसोसेटेड बैंक लेकिन आप इस बात को जरूर याद रखेगा कि वर्तमान समय में SBI का कोई भी एसोसेटेड यानि कि सायक बैंक नहीं है क्योंकि 2008 में 2010 में और इन सभी को 1st एप्रेल 2017 को हमारे SBI में ही शामिल कर दिया गया है यानि कि अब हम इनको स्टेट बैंक ओफ सोरास्ट ना बोलकर इसको SBI ही कहते हैं आप एक बात और याद रखेगा बहुत अच्छी बात है वो कि 1st एप्रेल को 17 में ही एक बैंक था जिसका नाम था पहले महीला बैंक और इस बैंक को भी हमने SBI में ही मर्ज कर दिया SBI में ही क्या हो गया आपका बैंक ये शामिल कर दिया गया दोस्तों कुछ बाते जो आपको SBI के बारे में याद रखने हैं जैसे की SBI का Headquarter ये आपका पड़ेगा Mumbai में इसी परकार से SBI के अध्यक्ष कोन है आप कुछ याद रखें ना रखें लेकिन SBI के अध्यक्ष को ज़रूर याद रखेगा अध्यक्ष यानि की चेयर परसन जिसका नाम है रजनीश कुमार काफी पेपर में पूछा गया नाम अब SBI के बारे में टीचर इतने कोशन क्यों पूछता है इसकी वज़े बस यही है क्योंकि SBI हमारे RBI का सबसे ज़ादा सहयक कह सकते हो एजन्ट बैंक माना जाता है आपका चलिए अगले कोशन के तरफ मूव आउन करते हैं हम SBI की डिजिटल बैंकिंग सेवा मोबाइल एप कौन सी है या क्या है तो इसका नाम है योनो जो ये योनो नामक मोबाइल एप है इसकी फुलफो मनेगी यू ओनली नीड वन यानि कि आप इस मोबाइल एप के दुआरा अपने SBI के जितनी भी डिजिटल लेंडिन है वो आप इसले कर सकते हैं चलिए हम आगले कोशन की तरफ मूव ओन करते हैं पून्टिया भारतिय पुंजी यान की कैपिटल से कौन सा बैंक शुरू हुआ दोस्तो आप इस चीज को जरूर अच्छे से सीखिएगा क्योंकि पंजाब नेशनल बैंक एक मात्र ऐसा प्रथम बैंक था जिसके अंदर 100% पैसा किसका था हमारे इंडिया का पैसा था तो इसके जो संस था पकिया निक इसके जो फाउंडर है उनका नाम है लाला लाजपत राई और एक वेक्तियोरस का नाम है ओयाल सिंग और मैं आपको बता दूँ इसके जो स्थापना थी वो मई 1894 को लाहूर में की गई थी और इसका जो नेशनलाइजेशन है वो बहुत इंपोर्टन है क्योंकि इसका सिंगल बैंक का नेशनलाइशन नहीं किया गया था 19 जुलाइ 1969 को 14 बैंक्स का नेशनलाइशन किया गया था और इन 14 बैंक में से एक बैंक कौन सा था भई आपका ये पी अन्बी बैंक भी उसी में शामिल था इसका जो क्या कहते हैं हेड क्वार्टर है वो अभी कहां पर है आपका इसका डेली में है इसका हेड क्वार्टर कहां पर है डेली और इसके जो वर्तमान के M.D. और C.E.O. है उनका नाम है सुनील महता जी सुनील महता जी दोस्तों मैं आपको एक छोटी सी बात और यहां पर बता देता हूँ जो हमारा P.N.B. बैंक है इसके सबसे पहले जो M.D. या C.E.O. बने थे उनका नाम था ओयाल सिंग तो आप इसके फर्स्ट चेयर पर्सन को वियाद रखिएगा और वर्तमान को वियाद रखिएगा चलिए अगले कोशन की तरफ मूव ओन करते हैं वियापारी बैंकों का नेशनलाइजेशन यानि कि इसके अदर हम कुछ फेक्ट की बात करेंगे जैसे कि 19 जुलाई 1969 को टोटल 14 बैंकों का नेशनलाइजेशन हुआ जिनके पास में 50 करोड से जादा क्या थी कैपिटल थी पुन्जी थी बिलकुल इसी परकार से एप्रिल 1980 को 6 बैंक इसमें शामिल किये गए जिनके पास कितना पैसा था 200 करोड से जादा क्या था उनके पास पैसा शामिल था तो यह टोटल वैल्यू कितनी हो गए इसकी 20 तो इसमें से एक बैंक 1993 में इस बात को मैं तोड़ा सा नोट डाल के लिखूंगा 1993 में New Bank of India New Bank of India जो कि पहले इन 20 में शामिल था वो इससे हटा दिया गया और उसको किसमें शामिल कर दिया गया उसको PNB में मर्ज कर दिया गया अगर हम आगे बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपके बात लास्ट यह बनती है कि वर्तमान समय में आपके व्यापारिक बैंक कितने है तो आप इसका आंसर 20 ना लिखकर कितना लिखेंगा आप इसका आंसर इसमें से आपने एक माइनस किया और आंसर आपको रिसीव हो है यहाँ पे 19 बैंक आप इस संख्या को जरूर याद रखेगा यह वाली बात बहुत बार पूछी जाती है अगली बात हमारे भारत में कुल सारजनिक बैंक कितने है तो इसका आंसर होगा आपका 21 इसकांसर लेकिने आप 21 जिसमें से 19 तो कौन से बैंक है यह वाले एक इसके अंदर शामिल है आपका SBI और एक इसके अंदर शामिल है आपका IDBI आप IDBI की फूल फॉर्म लिख लेजिए मैं बोल देता हूँ Industrial Development Bank of India और यह जो बैंक है आपका इसकी स्थापना 1964 को हुई थी और इसका जो Head Quarter है वो मुंबई के अंदर है हाँ अगर आपसे कोई इसके MD पूछें तो आप इसका आंसर लिखेंगे महेश कुमार महेश कुमार जैन किसके की परसंद है IDBI के तो दोस्तो पब्लिक बैंक हमारे वो बैंक होते हैं जिसमें 51% पैसा तो गौवर्मेंट का होता है बाकी प्राइवट सेक्टर का होता है अगर इसको मैं opposite कर दूँ यानि कि जिसमें 51% पैसा तो कि किसका हो प्राइवाट का और बाकी पैसा किसका हो गौर्मेंट का तो उसे हम क्याते हैं प्राइवट बैंक तो वर्तमान समय के अंदर हमारे भारत में कितने प्राइवेट बैंक है इसका answer लिख देते हैं 35 यह जो value है यह समय समय पर बदलती रहती है इसलिए जादतर paper में नहीं पूचाती है लेकिन जो ये वाला अंसर है वो बहुत कम बदलता है इसलिए आप इसको जरूर याद रखिएगा तो थेंक्यों दोस्तों आज के लिए इतना ही कंटेंट अगर आप हमें कोई भी सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट बोक्स में जरूर लिखिएगा दोस्तों आपके लिए एक मैं कोईशन छोड़के जाता हूँ आप मुझे वो कमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा क्या हमारे भारत में कभी 10,000 रुपे का नोट भी छपा है अगर हां तो कब छपा है आप इस बात का अंसर मुझे कमेंट बोक्स में दे शुक्रिया दोस्तों